तो इस वीडियो में यार मैं डिस्कस करने वाला हूँ कुछ पाँच से सात चीज़ें जो कि यार मैंने college life के दौरान आ, सीखी हैं, ठीक है। और कुछ ऐसे Life lessons हैं यार जो कि मैंने सीखे हैं जिससे मुझे लाइफ में आ, मतलब काफ़ी एक क्लैरिटी मिली है, ठीक है। मैं भी चाहता हूँ कि मैं उन चीज़ को यार शेयर करूँ आपके साथ। और यार इस वीडियो को देखने के बाद मैं जिस चीज़ों पे मैं बात कर रहा हूँ यार मैं उसको अपनी कोशिश करूँगा कि आपको डिलीवर करूँ, तब मैं उसको अपनी लाइफ से रिलेट करके बताऊँ, आपको कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू चीज़ें को समझाऊँ। और इस वीडियो के बाद में यार ये गारंटी यार आप आप खुद रिलेट कर पाओगे यार कि ऐसी चीज़ें आपके साथ भी college life में होती हैं और कैसे आप उन प्रॉब्लम्स का को सॉल्यूशन ले सकते हो, उस प्रॉब्लम को कैसे आप एक सॉल्यूशन के द्वारा सॉल्व कर सकते हो। ये चीज़ें कुछ क्लैरिटी आपको मिल रही होगी यार। सो, इस वीडियो को पूरा देखना। तो सबसे पहली चीज़ पे बात करते हैं यार, never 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 compare yourself with anyone, ठीक है। कभी भी खुद को कभी भी किसी से यार हमें कंपेयर नहीं करना चाहिए, ठीक है। इस दुनिया में यार जितने भी लोग हैं सबकी अलग अलग स्टोरी होती है। तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है कि तुम्हें बिल गेट्स बनना है, तुम्हें वॉरेन बफेट बनना है, ठीक है। उनकी लाइफ जर्नी अलग थी यार, उनकी लाइफ जर्नी अलग थी, ठीक है। तुम्हारी लाइफ की जो जर्नी है वो अलग है, ठीक है। सब अलग अलग होते हैं, ठीक है। एक और चीज़ यार हम जो कॉलेज में सबसे बड़ी गलती करते हैं यार, ये क्या है कि हम एग्जिस्टिंग जो लाइफ होती है किसी की उससे हम कंपेयर कर रहे होते हैं। जैसे कि यार एटलीस्ट मान लो तुम्हें एक फेमस यूट्यूबर बनना है तो तुम भुवन बाम से कंपेयर कर रहे हो खुद को, ठीक है। भुवन बाम अभी 20 मिलियन पे है, ठीक है। तो तुम अभी उसकी भुवन बाम की एग्जिस्टिंग लाइफ से तुम अभी खुद की लाइफ पे कंपेयर कर रहे हो। छः सात साल पहले यार भुवन बाम का नाम नहीं था, जब भुवन बाम ने स्टार्ट किया था शायद दो हज़ार बारह तेरह, मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं है, पर उस टाइम पे उसको यार सात से आठ साल लगे हैं, ठीक है। तो तुम्हें कंपेयर करना है तो तुम कंपेयर करो यार 2012-11 के भुवन बाम से, जब भुवन बाम 18-19 साल का था। अगर तुम अभी 19 साल के हो तो भुवन बाम 19 में कैसा था, ठीक है। तो इस हिसाब से यार करना होता। तुम क्या करते हो यार, तुम अभी से कि यार इसके तो 20 मिलियन हो गए हैं एंड तुम अभी से उसको कंपेयर कर रहे हो। तो पहली बात तो यार उसकी लाइफ अलग है, तुम्हारी लाइफ अलग है। तुम उसकी एग्जिस्टिंग लाइफ से कंपेयर करते हो और फिर डिमोटिवेट हो जाते हो कि यार हमने तो लाइफ में कुछ करा ही नहीं है और हम तो पता नहीं क्या ही कर रहे हैं, हमारा कुछ नहीं हो सकता लाइफ में। तो ऐसा नहीं है। So never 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 compare yourself. हम आसपास अपने दोस्तों को देखते हैं यार, जैसे कि हम BCA की बात करें तो हमारी कोडिंग वगैरह होते हैं, तो कोई बच्चा कुछ कर रहा है, कोई हैकाथॉन्स में पार्टिसिपेट कर रहा है, किसी ने भाई सर्टिफिकेट निकाला है, कोई Academics में फोड़ रहा है, तो हमको उससे यार ऐसे कंपेयर नहीं करना खुद को कि यार हमारी लाइफ की जर्नी अलग है, हमारे लाइफ में डिफरेंट गोल्स हैं, उसके लाइफ में डिफरेंट गोल्स हैं, वो अपने हिसाब से चीज़ें कर रहा है, हमें अपने हिसाब से चीज़ों को करना है, ठीक है। तो कभी भी कंपेयर नहीं करना है कि यार मेरे दोस्त ने भाई ये सब कर लिया है और मैं कुछ नहीं कर पा रहा। नहीं, तुम्हारी लाइफ, तुम भले ही तुमने धीरे शुरुआत करी है पर तुम्हारे लाइफ के गोल्स अलग हैं, उसके लाइफ के गोल है, वो अपने हिसाब से कर रहा है चीज़ें, तुम अपने हिसाब से कर रहे हो, ठीक है। तो कभी भी खुद को कंपेयर नहीं करना है किसी से भी। इससे होगा क्या, तुम कंपेयर करोगे उससे क्या होगा, उसके नेगेटिव पॉइंट्स ये यार कि उससे तुम डीमोटिवेट होगे और जो तुम कर सकते हो वो तुम नहीं कर पाओगे, ठीक है। जो जिस बंदे से तुम कंपेयर कर रहे हो उसको जो करना था उसने तो वो कर लिया, पर तुम उससे कंपेयर करके खुद को लिमिट कर रहे हो, क्योंकि जो तुम कर सकते हो शायद तुम उससे अच्छा भी कर सकते हो, शायद उससे आ, कुछ आ, बराबर का भी कर सकते हो, पर तुम खुद को लिमिट कर रहे हो कंपेयर करने से, ठीक है। तुम्हारी अलग चीज़ें हैं, डिफरेंट गोल्स हैं, तुम्हारी ज़िंदगी अलग है पूरी, ठीक है। तुम्हारी आ, जो सिचुएशन रही है वो अलग है उससे, ठीक है। हमें पता नहीं है उसकी कैसी सिचुएशन रही, तुम्हारी कैसी सिचुएशन रही, सबकी अलग अलग सिचुएशंस होती हैं। तो हमारे सेकंड पॉइंट पर बात करते हैं, वो है यार believe in yourself, anything is possible, ठीक है। ये चीज़ यार मैंने मतलब पहले मतलब ऐसा होता था यार जब स्कूल टाइम पे या जब पहले तो इतनी नेगेटिविटी थी ना यार आसपास में कि आ, मतलब खुद पे से भरोसा उठ गया था मेरा। मैंने कहा यार भाई अपन नहीं कर सकते, ये बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें हैं, अपन ये नहीं कर सकते। मुझे पहले ऐसा लगता था यार कि मैं यूट्यूबर यूट्यूब कभी भी स्टार्ट नहीं कर सकता। आज मेरे को ग्यारह महीने हो चुके हैं यार यूट्यूब बना हुए, ये शायद मेरी हंड्रेड वीडियो है, ये मेरी सौवीं वीडियो होगी, ठीक है। तो शतक मारने वाला हूँ मैं वीडियोज़ में, ठीक है। तो ऐसा मेरे को लगता था कि यार मैं कभी भी कॉन्फिडेंस से बोल नहीं पाऊंगा, ठीक है, मैं कभी कुछ कर नहीं पाऊंगा, मैं इंग्लिश नहीं बोल पाऊंगा, ठीक है। आज मैं इंग्लिश में बात कर लेता हूँ यार, जितने भी प्रोफेशनल लोग हैं उनसे मैं इंग्लिश में बात कर लेता हूँ। तो यार ये आसपास की नेगेटिविटी होती है ना, ये आपको खुद से भरोसा करना हटा देती है। तो यार एक चीज़ का ध्यान रखो, खुद पर भरोसा हमेशा रखना है। तुम्हारी लाइफ अलग है, किसी को कंपेयर मत करो और तुम कुछ कर लोगे, तुम कुछ डिफरेंट करोगे, तुम यूनिक हो, ठीक है। आ, ठीक है, खुद पे भरोसा रखो बस, ठीक है। खुद पे भरोसा होना चाहिए इंसान को, वो हर चीज़ कर सकता है, ठीक है। अब यार तीसरे पॉइंट पे बात करते हैं यार, fear of not getting placed, ठीक है। हमें प्लेसमेंट, ठीक है, हमें भाई प्लेसमेंट नहीं लग रही हमारी, हमने जैसे हम BCA college में है, ठीक है, हमारी फाइनल ईयर में यार प्लेसमेंट नहीं लगी तो क्या होगा, क्या होगा। यार देखो बिलीव मी, कॉलेज में आए हो, एक्सप्लोर करो, जितनी चीज़ें तुम कर सकते हो उतना करो, क्योंकि बाद में यार वो रिग्रेट नहीं रहना चाहिए कि तुमने यार एक्सप्लोर नहीं किया। और बस college life यार, college life is not all about placement, ठीक है। वो प्लेसमेंट प्लेसमेंट कुछ नहीं है, ठीक है। एक चीज़ का ध्यान रखना है यार, कभी भी तुम प्लेसमेंट में बैठ रहे हो तो ये सोच के जाना है कि यार उस कंपनी को मेरी ज़रूरत है। ये चीज़ें कब होगी, जब तुम्हारे पास स्किल सेट होंगे, जब तुम्हारे पास स्किल्स होंगी। ये सोच के जाओ कि अगर मैं उस कंपनी में आ, मतलब मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा तो यार उस कंपनी का नुकसान है, ठीक है। तुम्हें ये सोचना है, मतलब खुद पे इतना भरोसा होना चाहिए यार कि मैं जाऊंगा तो कुछ वैल्यू ऐड करूंगा, ठीक है। ओवर डिलीवर करो, ओवर डिलीवर। जिस भी कंपनी में तुम जा रहे हो, प्लेस्ड हो गए हो मान लो, तो उसको हंड्रेड परसेंट नहीं, अपना वन हंड्रेड टेन परसेंट डिलीवर करो, ठीक है, उससे ओवर डिलीवर करो, तो वहाँ से फिर तुम्हारी भी यार ग्रोथ होती रहेगी। तो कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि यार ये जो प्लेसमेंट नहीं लगने का डर है ना, इसको हटा दो यार, ठीक है, इसको हटा दो। क्या हो गया, नहीं लगी प्लेसमेंट, इट्स ओके, ठीक है, तुम्हारी प्लेसमेंट नहीं लगी, ऑफ कैंपस जाओ, ठीक है, इतने सारे ऑनलाइन पोर्टल्स हैं, वहाँ पर अप्लाई करो, कोई बात नहीं, हमारी कॉलेज में नहीं लगी भाई, हमारी स्टोरी डिफरेंट है, ठीक है, हम हम वो बच्चे नहीं थे भाई जिसकी हमारी कैंपस में प्लेसमेंट लग गई, हम हमने college life में बहुत सारी चीज़ें करी है और उससे हमें कुछ सीखा है। हम ऑफ कैंपस ले लेंगे यार अगर हमें प्लेसमेंट चाहिए होगी। हो सकता है कोई किसी को अपना बिजनेस करना हो, अपना बिजनेस कर लेगा। तो बस वो भेड़ चाल में मत चलो कि यार प्लेसमेंट नहीं लगी, वो नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, अरे यार नहीं लगी कोई बात नहीं, ऑफ कैंपस ट्राई करो, ठीक है।
बिलीव मी, अगर ऐसे भी मैंने केसेस देखे हैं जिनकी ऑफ मतलब ऑन कैंपस जो कॉलेज से प्लेसमेंट नहीं लगी, तो उसके बाद मतलब जैसे उनको जो प्लेसमेंट लगनी थी उससे कहीं अच्छी उनको ऑफ कैंपस में जाकर उनको प्लेसमेंट लगी। तो यार वो आज ऐसा सोचते हैं कि अच्छा हुआ हमारी कैंपस में प्लेसमेंट नहीं लगी कॉलेज से, ऑफ कैंपस हमें कुछ ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल गई। तो यार you never know, ठीक है, आपकी लाइफ में क्या हो सकता है आपको कभी भी कुछ पता नहीं होता, ठीक है। लाइफ is not like कि हमें हर चीज़ पता होती है कि हाँ भाई प्लेसमेंट नहीं लगी तो भाई ज़िंदगी बर्बाद है, करियर बर्बाद है, ऐसा कुछ नहीं है। ऑफ कैंपस में बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ऑफ कैंपस तुम एक्सप्लोर करो, मतलब बहुत प्लेसमेंट तुम्हारी लग जाएगी, ऐसा कोई टेंशन लेने की बात नहीं। हमारे चौथे पॉइंट की बात करते हैं यार, वो है डोंट गेट demotivated. हम क्या करते हैं यार, हम जब नई नई चीज़ों को यार ट्राई करते हैं तो कुछ ऐसा होता है कि हमें हम क्योंकि हमारे पास एक्सपीरियंस नहीं होता उतना, हमारे पास इतना नॉलेज नहीं होती, ठीक है, हमारे पास इतना बोल सकते हैं कि एक्सपीरियंस, शॉर्ट ऑफ एक्सपीरियंस की कमी होती है, लैक ऑफ एक्सपीरियंस होता है, उस वजह से हमारे से वो चीज़ें नहीं हो पाती हैं, ठीक है। शुरुआत में इट्स ओके, कोई भी यहाँ पर यार पैदा होते ही सब कुछ सीख कर नहीं आता, वो आता है अपनी लाइफ में जब वो एक्सप्लोर करता है तब सीखता है, गिर गिर के सीखता है वो, ठीक है। तो इसमें ऐसा कोई वो वाली बात नहीं है यार, डोंट गेट demotivated. अब हम डीमोटिवेट क्यों होते हैं? क्योंकि यार हम खुद को कहीं ना कहीं कंपेयर कर लेते हैं किसी और से, इस वजह से हम यार ज़्यादातर डीमोटिवेट हो रहे हैं। तो कभी भी डीमोटिवेट मत हो, हमेशा मोटिवेट रहो। सुबह उठते ही एक और टिप यहाँ पर मैं देना चाहूँगा यार, कभी भी सुबह उठते ही न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना है, ठीक है। न्यूज़पेपर ये जो बोलते हैं ना यार कि सुबह उठते ही एक न्यूज़पेपर पढ़ो, वो सबसे बकवास चीज़ है। 2021 में यार न्यूज़पेपर मैंने उठाकर पढ़ा था, नेगेटिव न्यूज़ भरी पड़ी है। मतलब सुबह तुम उठ रहे हो, उठते ही तुम यार न्यूज़पेपर में वो नेगेटिव चीज़ें पढ़ रहे हो, ठीक है, तो वो यार एक बेकार चीज़ है, ठीक है। सुबह सुबह उठते ही कभी भी न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना है, ठीक है। तुम्हें आ, कुछ, क्योंकि आजकल मैं न्यूज़पेपर देखता हूँ तो यार पूरा नेगेटिविटी से भरा होता है, नेगेटिव न्यूज़ उसमें ज़्यादा होती है, पॉजिटिव न्यूज़ होती नहीं है। तो इससे बढ़िया है कि यार तुम अपने फ़ोन पे जो मतलब तुम्हें बिजनेस न्यूज़ पसंद है, स्पोर्ट्स न्यूज़ है, तो वो तुम अपने फ़ोन पे देख सकते हो, नहीं तो अखबार पढ़ना तो उसको दिन में पढ़ो या शाम को पढ़ो। सुबह उठते ही कभी भी अखबार नहीं पढ़ना है, ये बहुत ही बकवास एडवाइस है जो कि हमें हमारे बड़े देते हैं, बट इसको नहीं मानना है, ठीक है। ये बहुत बकवास चीज़ है। सुबह सुबह उठते ही नेगेटिविटी आ जाती है, तो बाकी के जो तुम्हारे काम होंगे उनको तुम पॉजिटिवली कैसे करोगे, ठीक है। तो एक ये भी चीज़ है। तुम्हारी पांचवी चीज़ के बारे में बात करते हैं यार, लर्न टू से नो, ठीक है। लोगों को मना करना सीखो, ठीक है। एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ यार। पहले मैं क्या करता था, काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी होती थी जो मतलब मैं मेरा काम नहीं करके किसी और का काम कर रहा होता था। अब वो जो किसी और का जो काम है, ठीक है, वो इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं होता था, पर मेरे को ये लगा बाद में मुझे ये रियलाइज़ हुआ यार कि जो मेरा काम है वो अभी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये जो काम है, ये जो मैं किसी और का काम कर रहा हूँ, इसको मैं बाद में भी कर सकता हूँ, तो उसको टाल सकते हो। तो लर्न टू से नो, उसको मना करो, नहीं मैं अभी नहीं कर सकता, मैं बाद में करूँगा। मैं ये नहीं कह रहा कि यार आपको किसी की हेल्प नहीं करनी है, आप किसी का किसी की हेल्प ही मत करो, वो नहीं कह रहा मैं, पर इतना आप एनालाइज करना सीखो कि यार आपका काम अभी इंपॉर्टेंट है, जो जिसका आप काम करने जा रहे हो उसको क्या क्या आप तीन चार घंटे बाद भी कर सकते हो। तो अगर आप तीन चार घंटे बाद कर सकते हो तो उन्हें साफ बोल दो यार मैं अभी नहीं कर सकता, मेरा अभी काम, मैं मेरा काम कर रहा हूँ अभी, मैं अभी तुम्हारा काम नहीं कर सकता, हाँ मैं पाँच छः घंटे बाद आपका काम कर दूंगा जब भी मैं फ्री होऊंगा, ठीक है। तो इसमें कोई वो बात नहीं है कि भाई तुम्हारा घमंड आ गया, वो आ गया, वो सब ऐसी चीज़ें नहीं है यार। तुम्हें तुम्हारा काम भी करना है, ठीक है, कल वो भी उनका काम भी तुम कर ही रहे हो, तुम उनकी हेल्प कर ही रहे हो, बट उन्हें थोड़ा सा टाइम दे रहे हो, उनका काम अभी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, अगर उनका इमरजेंसी है, कुछ ज़्यादा ही वो है, तब तो करना ही है, ठीक है, बट मना करना सीखो, ठीक है। ये बहुत एक तुम्हें लाइफ में काम आने वाली चीज़ है यार, इसका फ़ायदा बहुत होता है। मैंने इस चीज़ को अब ट्राई करना स्टार्ट किया है और इससे यार मतलब बहुत मतलब फ़ायदा हो रहा है। तो हमारे सिक्स्थ पॉइंट की बात करते हैं यार, वो है यार not getting into good college like I I T, N I T और यहाँ पर जो भी हमारी ट्रिपल I Ts, ठीक है। अगर आप अच्छी कॉलेज में नहीं गए, नहीं गए हो तो यार आपकी ज़िंदगी तबाह नहीं हुई है, बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं। जब मैं कॉलेज में आया, आ, मतलब एग्जाम्पल्स दिख रहे हैं यार मेरे को सामने ही वो एग्जाम्पल्स दिखते हैं यार, मतलब आ, उन्होंने खुद से काफ़ी सारी चीज़ें सीखी, उनकी कॉलेज कोई पूछता भी नहीं है उनकी कॉलेज क्या थी और आज वो जो कर रहे हैं, ठीक है, वो बहुत एक नेक्स्ट लेवल चीज़ें कर रहे हैं यार। वही चीज़ें आप एक बार लिंक्डइन पर जाओ, नेटवर्किंग करो, इतने लोग हैं यार जिन्होंने बहुत कुछ करा है जो कि आईआईटी से नहीं है, एनआईटी से नहीं है, उनसे जाकर बात करो, कम्युनिटी करो, उनसे पूछो यार आपने ऐसा क्या करा, ठीक है। वो उनकी लाइफ जर्नी पढ़ो, उनके ब्लॉग्स पढ़ो, उनके यूट्यूब चैनल्स हों तो उसमें जाकर देखो, ठीक है, उनकी जो जर्नी है उसको समझने की कोशिश करो। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये जो सोसाइटी में एक मिथ है ना कि यार हम आईआईटी नहीं गए, एनआईटी नहीं गए तो हमारा कुछ नहीं होगा, ये बहुत बकवास चीज़ है यार। इसके अलावा भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, बस तुम्हें एक एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है अलग-अलग चीज़ों को। मेरी सातवीं लर्निंग क्या रही यार कॉलेज की, वो ये है कि मेरे को अभी डेढ़ साल हुआ, मैं सेकेंड ईयर में हूँ, पर मैं learnings बता रहा हूँ, ठीक है। तो सातवीं मेरी ये रही है यार कि आपके जो Academics होते हैं, अगर आपको लाइफ में कुछ ज़्यादा बड़ा उखाड़ना है या कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करना है, कुछ अलग हटके करना है, ठीक है, तो वो लाइफ के आपके Academics मैटर नहीं करते हैं यार, ठीक है, आपकी स्किल्स मैटर करती हैं और काफ़ी सारी आपकी मार्केट की चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा, जिस भी इंडस्ट्री में आप जा रहे हो उसकी चीज़ें सीखनी पड़ेगी। ये जो आपकी Formal education है जो हमें स्कूल कॉलेजेस में पढ़ाया जाता है, ये ज़्यादा चीज़ें काम नहीं आएंगी। मैं ये नहीं बोल रहा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये भी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं थोड़ी बहुत कुछ, कुछ हद तक, बट अगर तुम्हें लाइफ में कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करना है नॉर्मल लोगों से हटके कुछ, तो ये इनसे कुछ नहीं होगा। इसके अलावा तुम्हें बहुत चीज़ें करनी पड़ेगी, तुम्हें काफ़ी और डोमेन्स को एक्सप्लोर करना पड़ेगा, ठीक है। ये जो तुम्हारी कॉलेज में जो पढ़ाई कर लिया, स्कूल की पढ़ाई कर ली, ये काफ़ी नहीं है, ठीक है। इससे लाइफ में तुम आ, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं कर पाओगे। तो इसी के साथ यार इस वीडियो को करते समाप्त। होप सो यार काफ़ी सारी तुम्हें चीज़ें समझ आई होंगी। इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और लाइक का जो बटन है उसको दबा देना यार, ठीक है। तो तब तक के लिए चलते हैं यार। This is Tushar Badeewal signing off.